प्रिय अजीजों, आप सभी को यीशु मसीह के नाम से सलाम और मैं उम्मीद करता हूँ कि परमेश्वर ने आप तमामों को भले और अच्छे रखे हैं। और हम परमेश्वर के धन्यवाद करते हैं कि आज हमारा दूसरी दिन में आज हम योगदान के विषय में जो बातचीत कर रहे हैं, जो हमारा श्रृंखला है, इस पे हम जाने से पहले आइए हम परमेश्वर को आमंत्रित करें ताकि हम उसके वचन को हम जान सके। उससे पहले मैं आप तमामों को इस Hope Channel Hindi में स्वागत करता हूँ जो आप लोग इसमें जुड़े हैं। आइए हम प्रार्थना करें। स्वर्गीय महान पिता परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं इस सुंदर समय में जो आपने हमें दिए हैं कि हम आपके कलाम को हम जाने और उसके अनुसार चलने के हम प्रयास करें और हम आत्मिक में दिन ब दिन हम बढ़ते चले जाएं। आज के इस दिन में मैं आप मैं तमाम लोगों के लिए प्रार्थना करता हूं जो इस संदेश को सुन रहे हैं, आप उन तमामों के साथ बने रहें ताकि हम सब मिलके आपके विषय में और गहरी और बेहतर तरीके से समझ सके। छोटी सी प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आज हर एक के जीवन में एक दोस्त या कोई ना कोई दोस्त होते हैं। ऐसा दुनिया में कोई है ही नहीं कि जिसके पास मित्र ना हो। बाइबल हमें मित्र के बारे में बहुत कुछ हमें बताता है कि कि मित्र होना हमारे जीवन के लिए कितना बड़ी बात है। समझ लीजिए कि एक कोई स्कूल गए हैं और उस उनका कोई मित्र नहीं है, उनका कोई दोस्त नहीं है, तो उन्हें कैसा लगेगा? उन्हें एक अकेलापन महसूस होगा। हालांकि मैं आज उन उन बातों को आ, उस तरीके से मैं नहीं बत, बताऊंगा, लेकिन आज हम बाइबल में ऐसा एक कैरेक्टर पाते हैं, ऐसा एक चरित्र हम देख सकते हैं जो परमेश्वर का मित्र कहलाता है। आइए हम मेरे साथ निकाले याकूब का किताब उसका दो का तेईस में। याकूब का किताब उसका दो का तेईस में ऐसा लिखा है कि और पवित्र शास्त्र का ये वचन पूरा हुआ, अब्राहम ने परमेश्वर का विश्वास किया और यह उसके लिए धर्म गिना गया। आगे कहता है कि और वह परमेश्वर का मित्र कहलाया। आमीन। कितना ही खास यह बात यहाँ पे हम देख सकते हैं कि एक संसार के एक लोग परमेश्वर का मित्र बन गया। एक अधर्मी व्यक्ति, एक पापी व्यक्ति, एक धर्मी परमेश्वर का मित्र बन गया। हम सब कोई चाहते हैं कि हमारा भी कोई मित्र हो। आप भी चाहते होंगे अगर आपके पास मित्र नहीं है तो आपका भी कोई मित्र हो। लेकिन आप सोच लीजिए कि अगर आपको एक अच्छा मित्र मिलता है तो आपको कितना खुश लगता है। अगर आपको बुरा या दुष्ट मित्र मिलता है या आपको कैसा लगता है? आप सोचते होंगे कि उनका दोस्त तो कितना अच्छा है, मेरा दोस्त तो सारे बदमाश है, सारे दुष्ट है। तो हमारे जीवन में दोस्त या मित्र होना बहुत ही बड़ी बात है। और आज हमने देखा कि पहला व्यक्ति अगर किसी को ये उपाधि मिला कि परमेश्वर का मित्र कहलाने के लिए, वह है हमारा दोस्त, हम सब का दोस्त अब्राहम। अब्राहम के विषय में हम सब कुछ जानते हैं। ऐसा कोई नहीं है कि अब्राहम का नाम ने नहीं सुना। अगर आप लोगों में से कोई पहली बार अब्राहम के नाम के बारे में अगर आप सुन रहे हैं तो चलिए हम इस व्यक्ति के विषय में हम कुछ समय के लिए बातचीत करें और जानेंगे कि कैसे ये व्यक्ति परमेश्वर का मित्र बन गया। और आज हम देखेंगे अपने आप को भी, क्या आज हम परमेश्वर का मित्र हैं, कैसा वाला मित्र है, अच्छे वाला मित्र है या दुष्ट वाला मित्र है। क्योंकि यहाँ पे जैसे हमने पढ़ा याकूब का किताब दो का तेईस में कि अब्राहम ने परमेश्वर का विश्वास किया और वह अपने आप को धर्म गिना गया। परमेश्वर ने उन्हें उन्हें एक धर्म या राक्षस करके उन्हें पुकारा। आइए आप मेरे साथ निकाले, देखें उत्पत्ति का किताब बारह से। हाँ, बारह से हम देखते हैं यहाँ पे कि परमेश्वर ने अब्राहम को चुना। पहले कौन व्यक्ति चुना गया था? हमने पिछले श्रृंखला या हमने भाग में देखा वहां पे कि नूह को चुना गया था, और यहाँ पे हम देखते हैं कि दूसरा व्यक्ति वो है अब्राहम। यहाँ पे अब्राहम को ये आज्ञा मिलता है कि पहले आयत में हम देखते हैं बारह का एक में कि अपने देश और अपने कुटुंबियों और अपने पिता के घर को छोड़कर उस देश में चला जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा। उस देश में चला जा, कौन देश में चला जा यहाँ पे नहीं दिया गया है। आगे में हम देखते हैं कि अब्राहम हारान देश से निकलकर चला जाता है कनान देश में। यह परमेश्वर की एक खास योजना था कि एक दिन अब्राहम के जरिए परमेश्वर कनान देश में सारे लोगों को बुलाएगा और सारे लोगों को रखेगा। उसका एक योजना था परमेश्वर का। और इस मकसद को पूरा करने के लिए किसको चुना जाता है? अब्राहम को चुना जाता है। क्यों चुना जाता है अब्राहम को? क्योंकि अब्राहम भी एक अच्छा इंसान हुआ क्या करता था। हम यहाँ पे लगातार देख रहे हैं कि परमेश्वर अच्छे लोगों को ही चुनता है, लेकिन बुरा लोगों को क्यों नहीं चुनता है? हम आगे चल के ये देखेंगे कि बुरा लोग और अच्छे लोग में क्या फर्क होता है।
आप मेरे साथ यहाँ पे देख सकते हैं कि बारह का पाँच में, चार में भी देखते हैं कि उस समय अब्राहम का उम्र था पचहत्तर वर्ष का था। पाँच में है कि इस प्रक, इस प्रकार अब्राहम अपनी पत्नी सारे और अपने भतीजे लूत को साथ लेते हैं और उनकी जितना चीजें जरूरत था वे उन्हें लेकर कनान देश की ओर आगे निकलते हैं। और साथ में उन्हें ये आज्ञा मिलता है कि तब यहोवा ने अब्राहम को दर्शन देकर कहा, एक ड्रीम के तौर पे उन्हें बताया कि ये देश में तेरे वंश को दूँगा। अभी तक उसका कोई एक भी पुत्र नहीं, नहीं थे, तो उनका वंश कैसे होगा? तो इसीलिए परमेश्वर उन्हें ये कहता है कि मैं तुम्हारा वंश को दूँगा। इसका मतलब ये निश्चित है कि तुम्हें एक औलाद मिलेगा, तुमसे कोई मैं पैदा कराऊँगा कि अभी तक तुम तो बहुत उम्र हो चुके हो, लेकिन परमेश्वर की उस सामर्थ काम को तुमने अभी तक देखे नहीं, परमेश्वर उस काम को पूरा करेगा। आगे हम देखते हैं कि नूह ने, सॉरी, यहाँ पे अब्राहम ने अपने सारे साथी या जितने जरूरत था उन सारे को लेके चला जाता है, निकल जाता है कनान देश की ओर। लेकिन उस समय क्या हुआ था कि एक आकल पड़ा था और उस आकल से बचने के लिए ये लोग मिस्र देश चले जाते हैं और यहाँ पे चले जाते हैं। और जब ये लोग वहाँ पे चलते हैं तो वहाँ पे एक राजा हुआ करता था, जो हम बारह का सात में देखते हैं कि फिरौन करके एक राजा का नाम यहाँ पे दिया गया है। तो इन्होंने देखा कि अब्राहम का ये जो दो व्यक्ति आए हैं, उसका जो उनके साथ में जो है वो बहुत ही आ, सुंदर है, बहुत ही अच्छी दिख रही है। तो उन राजा ने सोचा कि मैं उसको अपना पत्नी बनाऊँगा, लेकिन उन्हें मालूम नहीं था कि ये अब्राहम का पत्नी है। तो बाद में उन्हें पता चलता है कि ये तो अब्राहम का पत्नी है, मैंने तो गलत कदम ले लिया है। और उस समय पहले ही उन्हें कुछ चीजें दिया गया था एक तोहफे के तौर पे, क्योंकि अब्राहम ने उन्हें कहा था कि अपने पत्नी को कि तुम मुझे अपना पति करके ना पुकारना या मुझे छिपा के रखना कि बोलना कि हाँ ये आ, मैं उनकी बहन हूँ करके। और अब्राहम को बहुत कुछ चीजें उन्हें मिलता है। आगे में ये हम देखते हैं कि फिरौन को जब पता चलता है कि मैंने दूसरे के पत्नी को ले ली है, तो उन्होंने उन्हें विदा कर दिया बहुत ढेर सारा संपत्ति के साथ।
यहाँ पे हमें गौर करने वाले ये बात है कि ये जो अब्राहम को यहाँ पे झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं था। इन्होंने परमेश्वर ने ऐसा किसी भी आज्ञा इनको नहीं दी थी कि तुम अपने आप को छिपा के रखना कि तुम कौन हो और तुम्हारा पति कौन, पत्नी कौन है करके। लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि अब्राहम को ब्लेसिंग्स तो मिलता है, लेकिन उन्होंने एक झूठ भी बात, एक झूठ बात बोल दी थी। यानी कि अब्राहम को कोई अपने जीवन में ब्लेसिंग्स या जो वरदान है उसको प्राप्त करने के लिए झूठ बोलने की कोई जरूरत था नहीं है। ओके, आगे हम देखते हैं तेरह में फिर अब्राहम वहाँ से फिर कनान की ओर चला जाता है और जहाँ पे उन्होंने अपने पहले तंबू को गड़ी थी वहीं पे फिर वापस ये चले जाते हैं। ऐसा होता है कुछ समय के बाद जिस, जिस समय में वो लोग रहते थे, आ, कुछ दिन के बाद उनके जो आ, आ, भेड़ बकरियाँ हुआ क्या करते थे बहुत बढ़ गया। तो अब्राहम और उनका जो भतीजे थे लूत, इनके इतना संपत्ति बढ़ गए, इनके भेड़ बकरी इतना बढ़ गए कि इनके जो रखवाले हुआ क्या करते थे, उनके बीच में थोड़ा बात विवाद होने लगा। और अब्राहम ने इस बात को देखा कि हम दोनों तो ठीक हैं, लेकिन हमारे जो चरवाहा है वे लोग लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं। तो यहाँ पे अब्राहम ने एक बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग की बात निकाली, वो ऐसा कि क्यों ना हम कुछ बात विवाद ना करते हुए हम एक दूसरे से हम अलग-अलग हो जाएँ, हम अपने आप को अलग करें ताकि हम कुशल से रह सके, हम अच्छी तरीके से हम रह सके। और अब्राहम की ये बात हमें एक सोचने वाली बात हमें जताती है कि हमें भी जब कोई परिस्थिति हमें गड़बड़ी दिख जाती है तो हमें इसको ध्यानपूर्वक देखना है, नहीं कि लड़ झगड़ते हुए हमको इसका समाधान करना चाहिए। आगे में यह होता है, आ, अब्राहम ने उनको कहा कि देख ले, तुझे जो मन है उस जगह ले ले और मैं बाकी बात ले लूँगा। तो लूत ने अपने सिर को ऊपर उठाया और देखता है कि, कि हाँ, कि उस, उस तरफ में जो सदोम और गमोरा है, जो यर्दन के तराई उस इलाका में है, वो बहुत ही अच्छा है और लूत ने उस जगह को ले लेता है। लेकिन यहाँ पे बुरी बात यह था, गुड न्यूज़ तो ये था, अच्छी खबर तो ये था कि लूत को अच्छी जगह तो मिल जाती है, लेकिन, लेकिन बुरी बात तो ये था कि तेरह में यहाँ पे दिया गया है कि तेरह का तेरह में कि सदोम के लोग यहोवा के लेखे में बड़े दुष्ट और पापी थे। उनको सारे चीजें तो सारे, आ, सारे चीजों के फैसिलिटीज उन्हें मिल जाती है, लेकिन वहां के जो लोग थे वो बहुत दुष्ट और पापी हुआ क्या करते थे। सोचिए, आपके पास सब कुछ है, लेकिन आप जिन जगह में रहते हैं वहां के लोग बहुत दुष्ट हैं, आपको कभी भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन आगे का स्टोरी हमें अलग ही बताता है कि एक समय ऐसा हुआ कि बहुत ढेर सारा राजा ने, राजा के बीच में युद्ध होता है। आप चौदह में इसको पढ़ सकते हैं, युद्ध होता है, बहुत बड़ा होता है, और लूत को वे लोग ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पे चौदह का बारह में आप देख सकते हैं कि और अब्राहम का, आ, भतीजा लूत जो सदोम में रह-, रहता था, उसको भी धन समेत वे लेकर चले गए, चले गए। लेकिन क्या होता है कि जब ये खबर अब्राहम तक पहुंचता है, एक, आ, एक आदमी के द्वारा जो भागकर निकल बच गया था, वो जाके इस पैगाम को देता है कि आपका जो भतीजे हैं वे लोग ले लिए हैं। तो अब्राहम ने क्या, क्या किया, तीन सौ अठारह जो उनका, अम, लोग थे, सारे लोगों को मिला के उनको छुड़ाने के लिए वे चलते हैं और बाद में अपने भतीजी को वापस लेके आते हैं। तो आज हम ने देखा कि बारह, तेरह और चौदह ये अध्याय में कि क्या घटना होता है। आइए हम वापस लौटते हैं कि इनके जीवन से हम क्या-क्या सीख सकते हैं। अब्राम पहले उसका नाम हुआ क्या करता था, लेकिन परमेश्वर ने उन्होंने एक जाति का पिता ठहराया और उन्होंने एक प्रॉमिस दिया कि मैं तुम्हें, आ, मैं तुम्हें इस देश में तुम्हें दूंगा और तुम्हारा बहुत ढेर सारा वंश होंगे। और इसलिए परमेश्वर ने आगे चलकर उसका नाम की बदलाव करता है। उन्हें अब्राहम से अब्राहम उन्हें नाम दिया जाता है। यहाँ पे दिया गया है कि अब्राहम किसका पुत्र था। यहाँ पे हम देखते हैं इस अध्याय में, इस किताब में कि अब्राहम जो था, अब्राहम जो था वो तेरह का पुत्र था। तेरह करके एक व्यक्ति था, उसका पुत्र था अब्राहम। तो आइए हम कुछ विषय में हम ध्यान दें कि आज हम इससे क्या-क्या सीख सकते हैं। हमने देखा कि अब्राहम का जो योगदान था बहुत ही अच्छा था, बहुत ही अच्छा था। मतलब कि परमेश्वर ने जो उन्होंने उनसे कहा था, अब्राहम ने बखूबी तरीके से उस काम को निभाया।
और इतना ही नहीं, जब परमेश्वर प्रसन्न हो गया, परमेश्वर खुश हो गया, क्यों खुश हो गया? क्योंकि अब्राहम ने परमेश्वर पे विश्वास किया। अगर हम परमेश्वर को खुश करते हैं तो हम अपने धन से बिल्कुल कभी नहीं कर सकते हैं, अपने क्वालिफिकेशन से परमेश्वर को कभी खुश नहीं करते हैं, अपने सकल सूरत से हम परमेश्वर को तो कभी खुश ही नहीं कर पाएँगे। अगर हम परमेश्वर को खुश कर पाएँगे तो उसका एक ही उपाय है, वो हम कि जितना हो सके हम परमेश्वर पे विश्वास करें। विश्वास देखा नहीं जाता है लेकिन महसूस किया जाता है। विश्वास छू नहीं किया जाता है लेकिन अपने जीवन में या अपने जीवन से हम लोगों को दिखा सकते हैं कि, कि विश्वास क्या चीज़ है। और परमेश्वर ने देखा कि ये व्यक्ति तो मुझे देखा ही नहीं, लेकिन उन्होंने अपने कान से सुना और मुझ पर विश्वास किया। इस विश्वास के वजह से वो धर्मी कहलाया। क्या आज आप और हम धर्मी हैं या नहीं हैं? यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब्राहम के तरह अगर हम परमेश्वर पे विश्वास करते हैं तो हम धर्मी जन कहलाते हैं। अगर हम धर्मी जन कहलाते हैं, आगे में हमने देखा कि परमेश्वर ने अपना मित्र उन्हें कहलाया। तो आज हम कौन सा वाला मित्र हैं? अच्छे वाला मित्र है या बुरा वाला मित्र है? और यहाँ पे हम कुछ बातों को हम ध्यान देंगे जो लेसन आज हमारे लिए ऐसा है कि जैसा मैंने पहले बताया था तेरह का आठ में आ, यहाँ पे मैं आपके लिए पढ़ता हूँ कि आ, मेरे और तेरे बीच में और मेरे और तेरे चरवाहे के अब बीच में झगड़ा ना होने पाए, क्योंकि हम लोग भाई बंधु हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अब्राहम का एक बहुत अच्छा एक अंडरस्टैंडिंग रहा। आज हमारे जीवन में भी ये अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ही जरूरी है। जब हम परमेश्वर की कलीसियाओं को देखभाल करते हैं, जब हम आ, परमेश्वर के आ, भेड़ बकरियों को जब हम चराते हैं, तो हमें, हमें अंडरस्टैंडिंग बहुत होना है। हमें कभी भी ऐसा अपने आप में सोच नहीं रखना है कि वो तो फलाना पास्टर का चर्च मेंबर्स है, ये तो फलाना पास्टर का चर्च मेंबर्स है। इतना हमें समझना है कि हम सब, हम सब परमेश्वर के लोग हैं और हमारे बीच में कभी भी वाद विवाद कभी भी नहीं होना चाहिए। और एक चीज हमने यहाँ पे देखा कि परमेश्वर हमसे प्रॉमिस करता है, हमसे वादा करता है कि हमें वो आशीष देगा। कभी-कभी ये होता है कि जैसे हमने नूह का जीवन से, सॉरी, अब्राहम के जीवन से हम एक चीज देखा कि उन्होंने अपने पति, अपने पत्नी को ये कहा था कि तुम, अ, कह देना कि मैं इनकी बहन हूँ। उन्होंने झूठ यहाँ पे बोला था।
और उनको डर था, ये बात सच है, लेकिन ये उनको बोलना नहीं चाहिए था क्योंकि परमेश्वर ने ऑलरेडी उनके लिए एक आशीष दी है। तो हमें कभी भी अपने सेवकाई में झूठ शब्द का या झूठ विचार का कभी हम सोचे ही ना, ताकि हम परमेश्वर के सामने एक अच्छे और खरा इंसान हम निकल पाए जा सके। आगे में हम लोग ये देखते हैं कि जब अब्राहम और लूत के बीच में ये बातचीत होता है कि तुम ले लो जो जगह, जो देश तुम्हें चाहिए जहां पे शांति से रहने के लिए, तो यहाँ पे ये जो लूत है उस समय वो कनान में ही थे ये दोनों लोग, लेकिन लूत ने उस अलग दिशा को चुना। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर अब्राहम ने अगर अब्राहम ने उस यर्दन नदी के तराई की अगर उस जगह को अगर चुनता तो क्या होता, क्योंकि परमेश्वर ने यहाँ पे अब्राहम को कनान देश की प्रतिज्ञा दी थी। तो अगर वो दूसरा जगह लेता तो वो तो प्रतिज्ञा से वो तो बाहर निकल गया। लेकिन यहाँ पे देखिए कि अच्छे जो उन दोनों के बीच में लगा कि हाँ तुम्हें जो चाहिए वो ले ले और मैं इस जगह को मैं लूंगा, अगर तुम उत्तरी दिशा में जाओगे मैं दक्षिण, अगर तुम पूर्व में पूर्व में जाओगे तो मैं पश्चिम। तो ये जो लूत है वो पूर्व दिशा की जगह को ले लेता है और अब्राहम उसी जगह को ही लेता है। और बाद में अब्राहम को ये आज्ञा मिलता है कि कहा जाता है कि तू देख ये जो देश है, चल फिर ये देश मैं तुझे देने वाला हूं। आज हम ये देख सकते हैं जो तेरह का चौदह में यहाँ पे दिया गया है कि जब लूत अब्राहम से अलग हो गया तब उसके पश्चात यहोवा ने अब्राहम से कहा, आंख उठकर जिस स्थान पर तू है वहां से उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम चारों ओर दृष्टि कर। यानी कि वही जो प्रॉमिस लैंड है जो परमेश्वर ने बहुत दिन के बाद पूरा किया। तो पहला व्यक्ति यहाँ पे चुना जाता है कि परमेश्वर के उस काम को करने के लिए। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे अब्राहम ने किस तरीके से किया। आगे में और एक बात हम देखते हैं कि अब्राहम ने खुद का भतीजे का रक्षा किया था। यहाँ पे हम देखते हैं कि लूत ने अपने बड़ा भाई से अलग हो गया, लेकिन अब्राहम को यह कभी नहीं लगा कि उन्होंने तो अच्छी जगह ले ली है, मैं क्यों उनके पक्ष में मैं खड़ा हो जाऊं, मैं क्यों उन्हें मदद करूं। जो कुछ भी हो गया, एक दिन जब ये लूत उन लोगों ने उन्हें ले लेते हैं तो अब्राहम उठ खड़ा होकर उनका रक्षा करता है। तो आज हमने ये चीज सीखा अब्राहम के जीवन के जरिए से कि हमें कभी भी आशीष या कुछ चीज़ों को प्राप्त करने के लिए हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। दूसरा ये है कि हमें हमें एक अच्छा अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए हर एक बातों में। ऐसा नहीं कि हम लड़ झगड़ते ही उस बात विवाद को हम समाधान कर लें। तीसरा चीज़ ये देखते हैं कि जो प्रोमिस, जो आज्ञा हमें मिलता है उससे उसे निकल कर हमें कुछ नहीं करना चाहिए।
और चौथा चीज जो हम यहाँ पे देखते हैं कि उनका भतीजे ने जो कुछ भी किया, लेकिन अब्राहम ने उनका आगे चल के रक्षक रक्षक किया। मतलब उन, उन्होंने, अब्राहम ने अपने भतीजे का आ, भले काम किया। तो ये शिक्षा अगर हम प्राप्त करते हैं अपने जीवन में, तो हम जरूर परमेश्वर का आ, जो उसका बगीचा है हम उसको अच्छी तरह से निभा पाएँगे। तो आज मित्र अजीजो, क्या आपका योगदान अब्राहम के जैसा है इस कलीसिया के प्रति या नहीं है? ये बहुत ही सोचने वाला बात है और मैं उम्मीद करता हूं कि इस वचन से आपने बहुत कुछ सीखा। प्रिय अजीजो, मैं आप तमामों का धन्यवाद देना चाहूँगा कि परमेश्वर ने आज आपको और मुझे इस अवसर दिया कि उसके कलम को हम देख सकते हैं। आइए हम छोटी सी प्रार्थना करें। स्वर्गीय महान पिता परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं इस सुंदर अवसर के लिए जो आपने हमें दिए हैं कि इस अब्राहम के जीवन चरित्र से हम अपने जीवन की सुधार कर सके और उसके जैसा चल सके। हमें आपके राहों में चलाइए ताकि हम आत्मिक में और भी बढ़ते चले जा सके और आपको धन्यवाद दे पाएँ। छोटी सी दुआ हम यीशु मसीह खुदा के नाम से मांगते हैं, आमेन। प्रिया जी जो आप तमामों को मैं फिर से धन्यवाद देना चाहूँगा, आपने इस संदेश को सुना और इतना ही नहीं कि ये संदेश को दूसरों के साथ साझा करना मत भूलिएगा। अगर आप पहली बार हमारे संदेश को देख रहे हैं तो Hope Channel Hindi को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में कुछ विचार है, प्रश्न है, कमेंट सेक्शन में जाके लिखे, हम आपकी प्रार्थ हम आपके प्रश्नों का उत्तर देंगे। अगर आपके पास कुछ ऐसा प्रार्थना है, हमें Hope Channel Hindi सेक्शन में आप अपने विषय में आप देख सकते हैं, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। परमेश्वर आप तमामों को बहुत आयत के आशीष दे। आमीन।